Vegeta and Frieza के रिलेशन की अगर बात करें तो ये दोनों ऑयल एंड वाटर की तरह हैं, जो कभी एक नहीं हो सकते। फ्रीजा ने काफी टाइम पहले सेयंस को वाइप आउट किया था, तो as a prince of all Saiyans ये वजीटा का जन्मसिद्ध अधिकार है कि वो अब फ्रीजा को वाइप आउट करे। dragon ball जी के टाइम पर जो वजीटा ने फ्रीजा को पहली बार फेस किया था, तब वजीटा अपने जेंकाई बूस्ट की वजह से यहाँ अपनी पावर के एकदम पीक पॉइंट पर था, बट फिर भी वहाँ फ्रीजा ने बड़ी आसानी से वजीटा को मार दिया था। और अफसोस की बात यह है कि उस टाइम फ्रीजा ने अपनी फुल पावर को भी यूज नहीं। इसके बाद एंड्रॉइड सागा के स्टार्टिंग टाइम से पहले मेटा फ्रीजा एंड वजीटा का ऑलमोस्ट रिमैच होने वाला था, बट इस बार ट्रंक्स वजीटा के हाथों से इस अपॉर्चुनिटी को ले लेता है और ट्रंक्स एंड goku के सुपर सैयन ट्रांसफॉर्मेशन से यहाँ वजीटा को उसकी लाइफ का सबसे बड़ा मोटिवेशन देते हैं। वजीटा के इसी मोटिवेशन के चलते वजीटा टाइम आने पर अपने सुपर सैयन ट्रांसफॉर्मेशन को अनलॉक कर पाता है। Then dragon ball जी की एक अंदर फ्रीजा को यहाँ एक बार फिर से रिवाइव किया जाता है, बट इस बार फ्रीजा को मारने की अपॉर्चुनिटी गोहान के पास चली जाती है। मतलब dragon ball जी के टाइम पर फ्रीजा को तीन बार आफ्टर लाइफ में भेजा गया था और तीनों ही बार फ्रीजा को अलग अलग कैरेक्टर्स ने डिफीट किया था, बट बदकिस्मती से वजीटा को यहाँ पर फ्रीजा को मारने का सौभाग्य कभी नहीं मिला। dragon ball super के टाइमलाइन के अंदर फ्रीजा अपनी गोल्डन फॉर्म के साथ एंट्री लेता है। यहाँ वो पहले goku के साथ वन ऑन वन बैटल करता है, बुरी तरीके से मार खाता है, बट आखिरी में फ्रीजा अपनी घटिया ट्रिक के चलते यहाँ goku को बैटल के अंदर डिफीट कर देता है। goku के बाद वजीटा फ्रीजा के साथ बैटल करता है। इस बार वजीटा के पास सफिशिएंट पावर और एक वाकई में बहुत ही अच्छा चांस था कि वो फ्रीजा को मारकर उसे आफ्टर लाइफ में भेज सके, बट यहाँ टोटारो के अजीबोगरीब जैसे इस बार भी ये चांस goku के पास चला जाता है। वजीटा का फैंडम इस मोमेंट का वाकई में काफी सालों से वेट कर रहा है कि आखिर कब वजीटा फ्रीजा को मार पाएगा। ग्रानोला आर्क के आखिरी में black frieza अपनी एपिक एंड के साथ यहाँ goku एंड वजीटा को उनके मोस्ट पावरफुल ट्रांसफॉर्मेशंस के अंदर यहाँ पर बड़ी आसानी से डिफीट कर देता है। तो अब जल्दी ऐसी सिचुएशन एक बार फिर से क्रिएट हो सकती है जहाँ पर वजीटा फ्रीजा को मारकर अपनी आत्मा को शांति दे सक, बट वजीटा की करंट अल्ट्रा ईगो इतनी पावरफुल नहीं है कि वो black frieza को वन ऑन वन टक्कर दे सके। तो वजीटा के पास इस कंडीशन में mastered ultra ego का ऑप्शन बचता है, जो कि अल्ट्रा ईगो का एक हायर वर्जन है। mastered ultra ego के साथ वजीटा black frieza की अल्टीमेट पावर को बैटल के अंदर बिना किसी डाउट के राइवल कर पाएगा। बट ना जाने क्यों मुझे ऐसा लगता है कि वजीटा अकेला फ्रीजा को वाइप आउट करने के लिए काफी नहीं होगा। शायद goku एंड वजीटा को मिलकर एक साथ फ्रीजा से बैटल करना पड़ेगा, या फिर इन दोनों को मिलकर black frieza के आगे यहाँ अल्ट्रा गोजीटा या अल्ट्रा वेजिटो को क्रिएट करना पड़ेगा। अगर इस आर्क के अंदर अल्ट्रा फ्यूजन किया जाता है तो यार इस आर्क की हाइप एंड पॉपुलैरिटी यहाँ पर कम्प्लीटली नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएगी। जैसा कि black Frieza arc super hero movie का प्रीक्वल और end of z से पहले का आर्क है, तो अगर story line super hero movie की तरफ जाने वाली है तब तो black frieza का वाइप आउट होना एकदम कंफर्म है।
goku एंड वेजिटा जल्दी ब्रोली को प्लैनेट वाम्पा से लेकर बीरूस के प्लैनेट पर चले जाएंगे और शायद ब्रोली सुपर हीरो मूवी के टाइम तक बीरूस के प्लैनेट पर रहकर अपने आप को ट्रेन करेगा। जैसे mastered ultra instinct goku काफी पावरफुल था, वैसे ही mastered ultra ego Vegeta story line के अंदर सुपर पावरफुल होगा। तो अब ये देखना काफी मजेदार होगा कि आखिर वेजिटा एंड फ्रीजा का रिमैच किस अंदाज में ओवर होता है। मैं चाहता हूँ कि काश वेजिटा का जो भी नेक्स्ट पावर अप हो वो इतना ज्यादा पावरफुल हो कि वो black frieza को एक्सिस्टेंस से हमेशा के लिए वाइप आउट कर सके, जैसे बीरूस ने काफी टाइम पहले जमासु को किया था। बाकी आप इनके रिमैच के बारे में क्या सोचते हैं let me know in comment box. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो यार वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार वेट किस बात का कर रहे हो, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को ऑन कर लो। बाकी thank you so much for watching and I will see you in the next dragon ball video. तब तक के लिए गुड बाय।